यही मेन वजह था जिसकी वजह से puneet superstar को नंबर टू से नंबर टेन पे ढकेल दिया गया। सो हेलो दोस्तों, कैसे हो सब? आज हम सबसे पहले बात करते हैं fukra insaan के अनस्टॉपेबल laughing के बारे में। तो बेसिकली अभी तक आपने fukra insaan के भाई triggered insaan को ही देखा होगा कि वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक हंसते हैं, जिसको देखने के बाद किसी की भी हंसी आ जाती है। बट आपने fukra insaan को नहीं देखा होगा कुछ उस तरीके से अपने वीडियो में हंसते हुए। लेकिन आज वो bigg boss के घर के अंदर इतना खतरनाक हंसे है जिसको देखने के बाद वहां पे बैठी जिया शंकर, जैड और मनीषा उनके साथ ही बहुत जोर जोर से हंसने लगे। और उस क्लिप को जो भी देख रहा है वो भी हंसना शुरू कर दे रहा है भाई। अब इतना से तो आपको समझ में आ गया होगा, बट अगर आप पूरा देखना चाहते हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं अविनाश और Falaq naaz के बारे में। तो बेसिकली अविनाश Falaq naaz को काइंड ऑफ प्रपोज करने गए थे, बट Falaq naaz ने उन्हें काफी पोलाइटली इनकार कर दिया। अब देखो बेसिकली हुआ क्या कि जैद और जिया शंकर ने अविनाश को ये बोला कि अविनाश आप और Falaq naaz एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे लगते हो एंड Falaq naaz भी आपको पसंद करती है, इसलिए टाइम है कि जाओ आप उन्हें प्रपोज करो, अपने दिल की बात बताओ। एंड शायद अविनाश भी Falaq naaz को पसंद कर रहे थे। यही वजह थी कि जब जिया शंकर और जैद ने उन्हें कहा ये बात तो उन्होंने तुरंत जाके उनको ये बात बोल दी। अब हालांकि अविनाश इस बात को कहने के लिए वेट कर सकते थे, बट उनके पास टाइम नहीं था, क्योंकि आप सभी को पता है कि वो अब जल्दी घर से बाहर जाने वाले हैं और जब बाहर चले जाएंगे तो बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा ये बात बताना। और दूसरी चीज अविनाश को जिया और जैद ने यह भी बता रखा था कि फलक भी आपको पसंद करती है। तो इन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखते हुए अविनाश Falaq naaz के पास गए और बोले कि जिया और जैड ऐसा बोल रहे हैं कि हम दोनों एक साथ में बहुत अच्छे दिखते हैं। एंड कुछ इसी तरीके से बात करते करते हुए लास्ट में बता दिया कि वो क्या कहना चाहते हैं, जिसके रिप्लाई में Falaq naaz ने एक तरीके से इनकार कर दिया। उन्होंने बोला कि मैं अभी इस जोन में नहीं आना चाहती, अभी ये सब मैं नहीं करना चाहती, कुछ इस तरीके से। जिसके बाद अविनाश भी रिप्लाई कर दिया कि आप ऑकवर्ड फील मत करना, मेरे को ये लगा तो मैंने आपको बता दिया। फिर फलक ने ऐसा बोल दिया कि कोई बात नहीं, उसके बाद ये चीज सॉर्ट आउट हो गया। अब एक और चीज को लेकर fukra insaan और Pooja Bhatt में थोड़ा सा बहस हो गया था, जिसमें बेसिकली Pooja Bhatt ये बता रही थी कि मुझको पब्लिक की तरफ से रैंक वन दिया गया था, जिसके रिप्लाई में अभिषेक बोलते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हुआ था, बेसिकली आपका वोटिंग लिस्ट में नाम ही नहीं था और जैसा हमने देखा था ऑडियंस की तरफ से जो वोट दिया गया था उसमें नंबर वन पे मैं ही था, यानी कि fukra insaan था। बाद में वहां पे जो जज बैठे थे उन्होंने मेरे रैंक को नीचे कर दिया, जिसके रिप्लाई में Pooja Bhatt बोलती है कि मैं रैंक वन पे थी क्योंकि मुझे ऑलरेडी एक रैंक के साथ भेजा गया था bigg boss के अंदर और ये चीज पहले किसी को भी नहीं पता था कि मैं भी bigg boss के अंदर आने वाली हूँ ऐसा। तो फिर इसके रिप्लाई में अभिषेक बोलते हैं कि वो जजेस की वजह से आपको रैंक वन दिया गया था और इसी वजह से आप रैंक वन पे थी, ना कि ऑडियंस की वजह से आप रैंक वन पे थी। जिसके रिप्लाई में फिर Pooja Bhatt बोलती है कि नहीं, सलमान ने मुझे बोला था कि पब्लिक रैंकिंग आपकी वन है। जिसके बाद फिर fukra insaan वही बात कहते हैं कि नहीं आपको पब्लिक की वजह से रैंक वन नहीं था, जजेस की वजह से था ऐसा कुछ। जिसके बाद लास्ट में Pooja Bhatt ऐसा बोलने लगती है कि आप जाओ Salman khan से पूछो, bigg boss से पूछो तो कि कौन था, आप नहीं थे पहले, आपको नहीं पता है ऐसा कुछ। अब यही सब देखने के बाद लोग Pooja Bhatt, jio cinema और bigg boss को ट्रोल कर रहे हैं, बेसिकली ये बोल के कि ये रैंकिंग कब हो गया भाई कि इसमें Pooja Bhatt को रैंक वन नंबर दे दिया गया था। तो एक और चीज को लेकर लोग बहुत ज्यादा गुस्सा है, जिस चीज के बारे में मैंने अभी बात किया कि पूजा ऐसा बोल रही है कि रैंक उनका नंबर वन था, बेसिकली इस चीज को पब्लिक को दिखाया ही नहीं गया। और जब इस क्लिप को शेयर किया जा रहा है ट्विटर के ऊपर, जिसमें दिख रहा है कि Pooja Bhatt साफ साफ झूठ बोल रही है। और इसके अलावा एक और चीज आप नोटिस करोगे कि इस क्लिप के अंदर वो ऐसा साफ साफ बोल रही है कि वो एक रैंकिंग के साथ, यानी कि एक फिक्स रैंकिंग के साथ इस घर के अंदर आई थी। मीन्स कि आप इसे सीधा समझ सकते हो कि Pooja Bhatt की रैंकिंग पहले से ही फिक्स थी कि वो नंबर वन पे रहेंगी, चाहे कैसा भी वोट हो या ना हो। इसमें ऑडियंस का वोट कभी मैटर ही नहीं किया था bigg boss के लिए। और भाई यही मेन वजह था जिसकी वजह से puneet superstar को नंबर टू से नंबर टेन पे ढकेल दिया गया। सो बेसिकली हो क्या रहा है कि घर के अंदर कुछ ऐसी चीजें हो रही हैं जिससे लग रहा है कि bigg boss को कि हमें नुकसान हो सकता है या जो हमारे फेवरेट कंटेस्टेंट है उनको नुकसान हो सकता है, उस क्लिप को ये कट करके हटा दे रहे हैं ताकि हमारी और हमारे फेवरेट कंटेस्टेंट की सच्चाई लोगों को पता ना चले और हमारी रेपुटेशन बची रहे। बाकी आप लोग खुद समझदार हो, इस बार में अपना कमेंट अपना राय जरूर देना। और सो आपको पता है कि आज weekend ka vaar था जिसकी वजह से साइरस के एक फ्रेंड कुणाल करके आए हुए थे। सो बेसिकली वो साइरस को मोटिवेट करने के लिए आए थे कि आप घर के अंदर बहुत अच्छा कर रहे हो, आगे भी ऐसा करो। बट साइरस अपने दोस्त के साथ साथ Salman khan से भी रिक्वेस्ट करने लगे कि मेरे को इस घर से बाहर जाना है क्योंकि मेरा हेल्थ बहुत खराब हो रहा है, मैं सही से घर में सो नहीं पा रहा हूँ, सही से खा नहीं पा रहा हूँ इस तरीके से। तो इस चीज पे साइरस के दोस्त Salman khan से रिक्वेस्ट की कि कुछ अंडे वगैरह बढ़वा दे, कुछ खाना पीना बढ़वा दे, ऐसा कुछ, जिसको Salman khan मान भी लिए कि हाँ ये करवा देंगे, बट आप घर के अंदर रहो, अच्छे से रहो। बट इसके बाद भी साइरस मानने को तैयार नहीं थे, वो बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मेरे को घर से बाहर जाना है। इवन वो हिंदुस्तान की जनता से भी रिक्वेस्ट करने लगे कि मेरे को वोट मत करो। इन सब के बाद भी Salman khan और उनके दोस्त ने इनको बहुत ज्यादा समझाया कि अगर बाहर चले जाते हो तो आपको बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है और भी बहुत कुछ। और साइरस के दोस्त के चले जाने के बाद भी Salman khan कुछ देर तक समझाते रहे, बट साइरस मान ही नहीं रहे थे, जिससे लास्ट में Salman khan को एक ही ऑप्शन दिखा। वो लास्ट में बोले कि अगर आप जाना चाहते हो तो आपको एक पेनाल्टी पे करना होगा, उसे अगर आप पे कर सकते हो तो आप बाहर चले जाओगे। जिसमें साइरस बोलते हैं कि नहीं, मैं ऐसे नहीं जाना चाहता, मैं जाऊंगा और फिर वापस चला आऊंगा। अब लास्ट में Salman khan यही बोल देते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं triggered insaan के बारे में। तो उनका bigg boss और उनके कंटेस्टेंट के ऊपर एक और रोस्ट वीडियो आ चुका है। बेसिकली आपने bigg boss का एक क्लिप देखा होगा जिसमें बेबिका ऐसा बोलती है कि अभिषेक सिर्फ लड़कियों से लगता है, लड़कों से नहीं उलझता क्योंकि वो लोग उसको पीटने लगेंगे। तो इस चीज पे triggered insaan अपने रोस्ट वीडियो के अंदर रिप्लाई किए हैं, वो क्या बोले हैं आप लोग खुद देखो।
ये मर्दों से प्यार से बात करता है ताकि पिटे ना, और औरतों के सामने धौंस जमाता है। ये कहाँ की मर्दानगी है?
अभिषेक जो है वो मर्दों से जो है इज्जत से बात करता है ताकि वो उसको पीट ना दे, लेकिन लड़कियों की डिसरिस्पेक्ट करता है। मैं तुम लोगों को बता दूं कि अभिषेक की हाइट सिक्स फुट थ्री इंचेस है। अभिषेक ऑलमोस्ट सौ किलो का आदमी है। उसके डोले का साइज मेरे हिसाब से अट्ठारह इंच है, बट हो सकता है थोड़ा सा कम या फिर ज्यादा हो। और जहां तक बात रही फिजिकल पावर की, he is very strong, he is my brother. कितना जिम करता है, कितना वेट लिफ्ट करता है, I know. मेरे को नहीं लगता उस घर के अंदर वो किसी से भी डरेगा, ठीक है। वो सबकी रिस्पेक्ट करता है, जो उससे ढंग से बात करेगा उसकी वो रिस्पेक्ट करेगा।
I demand respect. अगर तुम रिस्पेक्ट दे सकते हो तो बात करो, नहीं कर सकते हो भाड़ में जाओ।
ये घर के अंदर ये पूजा, फलक और बेबिका, ये सिर्फ विमेन कार्ड खेले जा रही है कि हम कुछ भी करेंगे, लेकिन आप सामने से हमारे बारे में अगर कुछ भी बोल देंगे तो ओ how can you say that to a women.
औरतों के सामने धौंस जमाता है, ये कहाँ की मर्दानगी है?
अरे तुम उसका कैरेक्टर असैसिनेट कर दो चाहे तो, लेकिन अगर वो थोड़ा सा रिएक्ट कर दिया, ओ my God, आप तो अब हर महिला के साथ ऐसे ही बात करते होंगे, आप तो अपनी मम्मी की भी इज्जत नहीं करते होंगे।
ओके, नेक्स्ट बात करते हैं manoj muntasir के बारे में, जो कि adipurush मूवी के राइटर हैं। उन्होंने अभी पब्लिकली सबको सॉरी बोल दिया है, सबसे माफी मांगा है। उन्होंने ऐसा एक ट्वीट किया है जहां पे लिखा हुआ है, मैं स्वीकार करता हूं कि फिल्म adipurush में जन भावनाएं आहत हुई है। अपने सभी भाई बहनों, बड़े पूज्य साधु संतों और श्री राम के भक्तों से मैं हाथ जोड़कर बिना शर्त क्षमा मांगता हूँ। भगवान बजरंगबली हम सब पर कृपा करे, हमें एक और अटूट रहकर अपने पवित्र सनातन और महान देश की सेवा करने की शक्ति दे। बट इनके इस क्षमा याचना से कोई भी खुश नहीं है, क्योंकि सब यही बोल रहे हैं कि आपने बहुत ज्यादा देर कर दी, पहले तो आपने इतना कुछ किया, इतना गलत काम किया, ये चीज आपको पहले ही एक्सेप्ट करना चाहिए था, बट आपने पहले इसे डिफेंड किया, आपने गलती भी किया और उसको डिफेंड भी कर रहे थे, और अब जब आपका करियर खतरे में है, आपका फिल्म फ्लॉप हो गया, तो आप आके माफी मांग रहे हो, तो ये नहीं चलेगा। बाकी इस बारे में आप लोग क्या कहना चाहोगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और हाँ वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।